अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम unit number one Human Oragan Systems पढ़ रहे हैं। आज के इस लेसन में मैं आपको working of nervous system and the Reflex action पढ़ाऊंगी। देखते हैं कि आपकी बुक में इन टॉपिक्स के बारे में क्या लिखा है। ओके स्टूडेंट्स, आपको पेज नंबर एट पे वर्किंग ऑफ nervous system का टॉपिक दिया गया है। Nervous system coordinates all body functions. It also detects the changes in the environment and produces response to the changes. Nervous system एक ऐसा सिस्टम है जो बॉडी के बाकी फंक्शन के साथ मिल के काम करता है या उनको तरतीब देता है। यहाँ पे आप कोऑर्डिनेट का मतलब मिल के काम करने को भी कह सकते हैं। और क्या करता है ये, अगर कोई भी माहौल में चेंज आ रहा हो तो उसका पता लगाता है और उसके मुताबिक रिस्पॉन्स करता है आगे से। Any change in the environment, external or internal, that can be detected by a receptor to initiate a nerve impulse is called stimulus. Heat, cold, sound, pressure, waves, etc. are the example of stimuli. The special organ, tissues or cells which detect stimuli are called receptors. अच्छा, कोई भी माहौल में आपका जो चेंज है, ठीक है, जिसको आपके ऑर्गन या सेंस ऑर्गन या आपके बॉडी ऑर्गन जो है, असाबी निज़ाम जिसको, जिसका पता लगाता है, जिसको महसूस करता है तो और उसके मुताबिक रिस्पॉन्स देता है, चाहे वो अंदरूनी हो या बैरूनी हो, तो उसको आप स्टिमुलाई कहते हैं। स्टिमुलस या स्टिमुलाई आप सडन चेंज को भी कह सकते हैं, एकदम से कोई तब्दीली, उसको भी आप स्टिमुलाई कह सकते हैं। ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है, वो आवाज़ हो सकती है, वो आ, आ, कोई टेम्परेचर है, कोई प्रेशर है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। The sensory neurons carry the message stimuli in the form of nerve impulses from receptor to central nervous system. अच्छा, फिर क्या होता है कि जो महसूस करने वाले न्यूरॉन्स होते हैं, सेंसरी न्यूरॉन्स या, तो वो क्या करते हैं कि जो मैसेज होता है, स्टिमुलाई चेंज, मैसेज कोई भी चेंज है, उसको क्या करते हैं कि नर्व इम्पल्स की फॉर्म में जो है वो रिसेप्टर से लेके सेंट्रल Nervous System तक लेके जाते हैं। रिसेप्टर आपका कोई बॉडी ऑर्गन है, ठीक है, वो आंख हो सकती है, वो हाथ हो सकता है, वो कोई भी ऐसी चीज़ है जिसने चेंज को महसूस किया है, तो वो मैसेज जो है वो नर्व इम्पल्स की फॉर्म में आपके Nervous System तक जाएगा, सेंट्रल Nervous System तक जाएगा। The central nervous system process the messages and transmit the nerve impulse to motor neuron. The motor neuron carry the nerve impulses to the parts of the body which produce responses. Such parts are called effectors.
यहाँ पे शॉर्ट आपको बताया कि सेंट्रल Nervous system तक जब मैसेज पहुंच जाता है तो वो उसको आगे भेजती है नर्व इम्पल्स की फॉर्म में, मोटर न्यूरॉन उसको वापस लेकर आते हैं, ठीक है। मोटर न्यूरॉन जो है वो नर्व इम्पल्स को आपके बॉडी ऑर्गन्स की तरफ लेके आते हैं जो कि आगे से रिस्पॉन्स देती हैं, ठीक है। तो जो जिस चीज़ ने आगे से रिस्पॉन्स देना होता है वो अफेक्टर कहलाती है। वो आपके मसल्स हो सकते हैं, ठीक है। बॉडी के मसल्स ज़्यादातर जो है वो अफेक्टर कहलाते हैं क्योंकि उन्होंने एक्शन करना होता है। अभी नेक्स्ट पेज पे दी Reflex एक्शन दिया हुआ है। Reflex एक्शन में आपको डिटेल से पता चल जाएगा कि कैसे जो है वो आ, काम, ये सारा काम मैसेज ट्रांसमिट होने का और वापस आने का कैसे होता है ये सारा अमल। Reflex एक्शन को आप ये भी कह सकते हैं कि कोई ऐसा अमल जो गैर इरादी तौर पर किया हो, ठीक है। The an immediate and involuntary response to a stimulus is called reflex action. गैर इरादी और एकदम से होने वाला अमल, ठीक है, जो कि आप किसी चेंज के रिस्पॉन्स में कर देते हैं, ठीक है, तो वो उस एक्शन को आप Reflex एक्शन कहते हैं। जो आप जानबूझ के नहीं करते वो ऑटोमेटिकली हो जाता है। These are the sudden automatic responses of the body which are shown for certain stimuli without the will of the person, ठीक है। ये खुद ब खुद हो जाते हैं रिस्पॉन्स और ये आ, कुछ ख़ास किस्म की जो चेंज होता है उस पे होते हैं और ये इंसान की मर्ज़ी के मुताबिक नहीं होते। Quick pulling of hand just after touching the hot hot object is a stimulus which is received by the cells receptor of the skin. जैसे ही आप आ, हाथ को एकदम से पीछे करते हैं, जब आप किसी गर्म चीज़ को टच करते हैं तो एकदम से आपका हाथ खुद ही पीछे हो जाता है। ऐसा नहीं है कि आप किसी गर्म चीज़ को हाथ लगाते तो फिर आप सोचते हैं कि मैं अब हाथ पीछे करूं या ना करूं, ऐसा नहीं होता। जैसे ही आप गर्म चीज़ को हाथ लगाते हैं खुद ही आपका हाथ जो है वो पीछे हो जाता है ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो वो जो आपका चेंज है, गर्म चीज़ जो है वो एक चेंज है, तो वो स्टिमुलस हो गया। तो वो किस चीज़ ने महसूस किया गर्म चीज़ को? आपके स्किन के सेल्स ने महसूस किया। तो वो जो सेल हैं वो रिसेप्टर हैं, ठीक है। तो वो उनको आप, आपकी स्किन जो है वो रिसेप्टर है, उसने लिया है वो मैसेज कि ये चीज़ गर्म है। The nerve impulse is created in the sensory neuron present in the skin. फिर क्या होता है कि एक सिलसिला शुरू होता है मैसेज कन्वे करने का। इम्पल्स एक सिलसिला है, ठीक है, जो आपका बॉडी कैरी करती है आपके सेंट्रल Nervous system की तरफ। तो क्या होता है कि वो जो आपके सेंसरी न्यूरॉन थे आपकी स्किन के अंदर, उन्होंने एक आ, सिलसिला शुरू कर दिया, मैसेज भेज दिया, इम्पल्स भेज दी, नर्व इम्पल्स, ठीक है। The nerve impulse is carried by the sensory neuron to the spinal cord. फिर वो जो इम्पल्स थी वो चली गई आपके स्पाइनल कॉर्ड में मैंने आपको पहले भी बताया कि जितने भी मैसेज जो आपकी बॉडी से ब्रेन तक जाते हैं या ब्रेन से बॉडी तक आते हैं तो वो सारे आपके स्पाइनल कॉर्ड से गुजर के आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो नर्व इम्पल्स आपकी स्किन के सेल ने प्रोड्यूस की थी वो कहाँ जाएगी, सेंसरी न्यूरॉन लेके जाएंगे उनको स्पाइनल कॉर्ड तक, रीढ़ की हड्डी तक, ठीक है। The interneuron of the spinal cord processes the impulse within no time and transmits the impulse to the motor neuron. फिर क्या होगा कि वो मैसेज जो है वो स्पाइनल कॉर्ड में मौजूद होते हैं इंटरन्यूरॉन, इंटरन्यूरॉन तक जाएगा, ठीक है, और थोड़े से टाइम में, बल्कि बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, और ये जो सेंटर, सेंटर न्यूरॉन है ये क्या करेंगे कि इस मैसेज को मोटर न्यूरॉन को की तरफ भेज देंगे, ठीक है। तो जब ये इंटर न्यूरॉन जो है ये मैसेज जो है ट्रांसमिट कर देंगे मोटर न्यूरॉन को, तो जो मोटर न्यूरॉन है, the motor neuron carries the impulse to the arm muscle effector. तो फिर जो मोटर न्यूरॉन है वो मैसेज वापस लेकर आएगा जल्दी से आपके हाथ के मसल की तरफ, जो कि अफेक्टर हैं जिन्होंने काम करना है। The arm muscle contract and the hand is pulled back, ठीक है। और क्या होता है कि फिर जब जैसे ही मैसेज आपके हाथ के बाजू के मसल को मिलता है, आपका बाजू का मसल सुकड़ जाता है और आपका हाथ जो है वो एकदम से पीछे हो जाता है। The pathway of nerve impulses which complete a reflex action is called a reflex arc. और ये जो सारा रास्ता है ना नर्व इम्पल्स का, जैसे जो मैसेज जाता है और फिर वापस आता है, तो इस सारे को आप Reflex आर्क कहते हैं, इस रास्ते को। It consists of receptor, a sensory neuron, an interneuron, a motor neuron and effector. सबसे पहले ये किससे, ये रास्ता किस किन चीज़ों पे मुश्तमिल है? सबसे पहले रिसेप्टर जो जिसने महसूस किया था चेंज को, कुछ भी हो सकता है, आपकी स्किन, आपकी आंख, कोई भी आपकी बॉडी का हिस्सा जिसने चेंज को महसूस किया वो रिसेप्टर हो गया। फिर रिसेप्टर से सेंसरी न्यूरॉन की तरफ मैसेज गया, फिर सेंसरी न्यूरॉन जो है वो इंटर न्यूरॉन की तरफ मैसेज लेके गया, इंटर न्यूरॉन ने मैसेज जो है वो मोटर न्यूरॉन को भेजा और मोटर न्यूरॉन जल्दी से वापस लेकर आया मैसेज अफेक्टर की तरफ, जो अफेक्टर आपका मसल है या कोई भी चीज़ बॉडी का ऑर्गन है। आगे मैं आपको ये Reflex एक्शन डायग्राम के साथ भी समझाती हूँ। पेज नंबर नाइन पर ही डायग्राम भी मौजूद है, आप ये देखें। डायग्राम में आपको बताया है कि ये आपका हाथ है, ठीक है। हाथ जो है इसने एक गर्म बर्तन, कोई भी पॉट है, उसको आपका हाथ गलती से टच हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपकी स्किन के अंदर रिसेप्टर्स मौजूद थे, ठीक है। यहाँ से मैसेज जो है सेंसरी न्यूरॉन के जरिए, ये रेड सी जो लाइन है ना, ये सेंसरी न्यूरॉन है, ठीक है। ये जल्दी से मैसेज चला गया यहाँ पर, ये आपकी रीढ़ की हड्डी है, स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है। ये ब्रेन नहीं है, ये स्पाइनल कॉर्ड है। इसको ज़रा सा टेढ़ा करके दिखाया हुआ है, अंदरूनी स्ट्रक्चर दिखाया है स्पाइनल कॉर्ड का, ठीक है।
तो यहाँ से मैसेज गया स्पाइनल कॉर्ड में। स्पाइनल कॉर्ड के दरमियान में जो है ना यहाँ पे मौजूद है आपका रिलाई न्यूरॉन भी, ठीक है, या इंटर न्यूरॉन मौजूद है। इसने मैसेज लिया जल्दी से और इसको आ, इसने ट्रांसफ़र कर दिया मोटर न्यूरॉन की तरफ, ठीक है। मोटर न्यूरॉन ये मैसेज वापस लेकर आया और इसने अफेक्टर जो मसल था आपकी बॉडी का, हाथ का, उसको कहा कि ये चीज़ गर्म है और इसको आप जल्दी से हाथ को पीछे हो जाना चाहिए, तो आपका हाथ जो है वो एकदम से पीछे हो जाता है खुद ही, ठीक है। तो ये विद इन सेकेंड्स होता है, बल्कि बहुत कम टाइम में। तो ये सारा प्रोसेस है। तो ये जो सारा पाथ है ना, इसको आ, जो है वो आर्क कहते हैं, Reflex आर्क कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपके पास इम्पॉर्टेंट एक फैक्ट बताया हुआ है, आप देखें, people blink about fifteen times per minute. एक मिनट में आप पंद्रह दफ़ा पलक झपकते हैं और ड्यूरिंग सिक्सटीन आवर्स, सोलह घंटे के दरमियान जब आप जाग रहे होते हैं तो आप तकरीबन चौदह हज़ार चार सौ दफ़ा हर दिन जो है पलक को झपकाते हैं। ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी। ये था आपका Reflex एक्शन। I hope कि समझ आई होगी। अगर नहीं आई समझ तो प्लीज़ मुझसे क्वेश्चन अपने स्कूल के नंबर पर पूछ लिया करें, मैं किसी और तरीके से आपको अपना मेथड चेंज करके समझा दूंगी। असाइनमेंट बहुत इजी है, आपने Reflex एक्शन को एक्सप्लेन करना है, पूरा Reflex एक्शन आपने एक्सप्लेन करना है और डायग्राम भी बनानी है साथ में। अपनी नीट कॉपी पे ये आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन है जो कि आपकी एक्सरसाइज में भी दिया हुआ है, ठीक है। तो आज के लेसन के लिए इतना ही। अपने टीचर को इजाज़त, फ़ी अमान अल्लाह।